सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी, सुभासपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष om prakash Rajbhar ने एक बार फिर से सपा प्रमुख Akhilesh yadav पर निशाना साधा है। राजभर ने कहा कि Samajwadi Party आज के वक्त में अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार रही है। सुभासपा प्रमुख ने इसके पीछे की वजह भी बताई। उन्होंने कहा कि Akhilesh yadav में लोगों को साथ लेकर चलने की कला नहीं है। सुभासपा प्रमुख ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी सबको साथ लेकर चलने का काम कर रही है। वो कला Samajwadi Party के मुखिया Akhilesh yadav के पास नहीं है। इस दौरान राजभर अपनी तारीफ करने से भी नहीं चूके। उन्होंने कहा कि अब लोगों को इस बात का प्रमाण मिल गया है कि राजभर अपने इलाके से लोगों जीत दिला देते हैं। उन्होंने कहा कि जब हम बीजेपी के साथ रहे तो बीजेपी की सीटों की संख्या में इजाफा हुआ। यही Samajwadi Party को फायदा हुआ, लेकिन सपा प्रमुख में लोगों को साथ लेकर चलने की कला नहीं है, उसमें वो अभी कच्चे खिलाड़ी हैं। राजभर ने आगे कहा, सीएम योगी ने भी कहा कि सपा के लिए मायावती भी गलत थीं, सोनिया भी गलत थीं, चौधरी चरण सिंह भी गलत थे, चाचा भी गलत थे और अब राजभर भी गलत हो गए। Samajwadi Party को अपनों की पहचान नहीं है। राजभर की पार्टी ने 2022 के उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में Samajwadi Party सपा से हाथ मिलाया और छह सीटें जीती। उस चुनाव में राजभर ने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के खेला होबे के नारे की तर्ज पर खड़ेदा होबे का नारा दिया था। यह राज्य सत्ता से भाजपा को बाहर निकालने का आह्वान था। बता दें, सुभासपा ने उत्तर प्रदेश 2017 विधानसभा चुनाव भाजपा के साथ गठबंधन में लड़ा था और चार सीटें जीती थीं। राजभर को गठबंधन के सहयोगी के तौर पर कैबिनेट मंत्री बनाया गया था, लेकिन उन्होंने पिछड़ों और वंचितों के साथ अन्याय का आरोप लगाते हुए सीधे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के ही खिलाफ मोर्चा खोल लिया था। इसकी वजह से सरकार के सामने कई बार असहज स्थिति अभी पैदा हुई थी।